हे दोस्तों, मैं Chirag एक वीडियो के साथ। तो आज हम देख रहे हैं retirement and death of a partner का सेकंड वीडियो। पिछली वीडियो में हमने देखा था गेनिंग रेशो का पार्ट, फिर सेकंड हमने देखा था जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल का पार्ट, जिसमें हमने साथ में गेनिंग रेशो के पार्ट भी कवर कर लिए थे और गुडविल का ट्रीटमेंट भी देख लिया था, जहाँ पे आपने देखा था remaining partners capital account debit to retiring partners capital, या आप डिजीज्ड पार्टनर कैपिटल भी बोल सकते हैं जिसकी डेथ हो गई थी, ठीक है। और थर्ड पार्ट में आपने कवर तो नहीं किया था क्योंकि आपको पता है कि आपने एडमिशन के पार्ट में ही कवर कर लिया था रिवैल्यूएशन एंड मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन का पार्ट। बस याद रखना, देखिए जैसे आप मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन का पार्ट करते हैं तो आपको पता है कि जो हम एसेट्स एंड लायबिलिटी की बुक वैल्यू बोलते हैं उसमें अल्टर नहीं होता, यानी बैलेंस शीट में वही दिखाई जाती है, इसलिए हम मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन बनाते हैं। तो जब भी आप वो कवर करोगे तो सेम कवर होगा, बस जो प्रॉफिट आएगा उस प्रॉफिट को जैसे ही आप उसकी सीधी लाइन में मैंने आपको बताया था बांटोगे तो उस केस में क्या आएगा आपका टू ऑल पार्टनर, क्योंकि आपको पता है कि वही ओल्ड है, ठीक है। तो प्रॉफिट के सीधी सीधी लाइन में सारे के सारे पार्टनर्स में, मान लो कि ए बी और सी है उसमें बढ़ जाएगा, और यहाँ पे बाय साइड में यही चीज़ जो ऑल है वो क्या आ जाएगी बाय रिमेनिंग पार्टनर्स, याद रखना। जैसे मान के चलो कि ए रिटायर हो गया तो बचा कौन, बी और सी, तो यहाँ पे बी और सी आ जाएगा। अगर सी रिटायर हुआ तो क्या आ जाएगा ए और बी, यानी उनके न्यू रेशो में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम ऑल पार्टनर करेंगे ओल्ड रेशो में, क्योंकि ओल्ड पार्टनर है सारे के सारे, और जब नए पार्टनर, नए पार्टनर नहीं यानी रिमेनिंग पार्टनर की बात करेंगे तो उस केस में हम क्या बोलेंगे, न्यू रेशो की बात करेंगे, ठीक है। बस याद रख लेना। अब देखिए आपका फोर्थ जो पार्ट आ रहा है वो आ रहा है distribution of reserves and accumulated profit oblique losses का। तो जनरली ये आपका एडमिशन ऑफ पार्टनर की तरह ही है, वहाँ पे हम ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल या करंट करते थे, यहाँ पे हम क्या करेंगे ऑल पार्टनर्स कैपिटल या करंट, सेम पार्ट है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, for distributing accumulated profits and reserve. तो इसका मतलब क्या हुआ, लायबिलिटी साइड के यानी बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड के जो भी सारे रिजर्व्स या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट हैं, यानी जनरल रिजर्व आ गया, रिजर्व फंड आ गया, प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस आ गया, W C R workman compensation reserve, investment fluctuation reserve. आपने बोला सर यहाँ पे लिखा नहीं है, देखिए नहीं भी लिखा तो क्या हुआ, पिछली वीडियो के हिसाब से देख लीजिए, लेकिन फिर भी मैंने बी पार्ट में इसको कवर किया है स्पेसिफिक फंड के नाम से। वैसे यहाँ पे भी लिख सकते थे, बात वही है, यानी पहले की तरह देखिए सेम टू सेम है। General reserve, reserve fund, P N L का क्रेडिट बैलेंस, क्योंकि आपको पता है कि ये सारे डेबिट हो जाते हैं क्योंकि पहले इनका बैलेंस क्या होता है लाइबिलिटी साइड में, क्रेडिट साइड में होता है एक तरीके से, आपको पता है, ठीक है। लाइबिलिटी क्या होती है, क्रेडिट होती है, तो उसको आप डेबिट करोगे और सारे पार्टनर्स की कैपिटल या करंट अकाउंट के हिसाब से बांट दोगे। करंट कब आता है, जब मैंने आपको बताया था फिक्स कैपिटल का पार्ट हो, ओल्ड रेशो में बढ़ जाएगा। फिर आपको ये इलस्ट्रेशन दे रखा है ताकि आप समझ जाओ, वैसे तो आपको आता ही है। ये बोल रहा है एक्स वाई जेड पार्टनर है, टू वन वन रेशो है, वाई रिटायर हो गया थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्सटीन को, उस डेट को there was a balance of twenty four thousand in general reserve and sixteen thousand in P N L account. अब बताइए सिंपल पार्ट, आपको बोल दिया कि वाई रिटायर हो गया, अब वाई भी तो पुराना ही था, तो इस केस में क्या होगा, ऑल पार्टनर्स कैपिटल हो जाएगा। अगर यहाँ पे फिक्स कैपिटल बोलेगा तो कैपिटल की जगह क्या आ जाएगा, करंट आ जाएगा। एंट्री देखिए क्या होगी, general reserve, P N L account debit to X capital to Y capital to Z capital. Total मिला के कितना हो गया, twenty four plus sixteen forty, ठीक है। फोर्टी थाउजेंड को आप टू वन वन में बांटोगे तो ट्वेंटी टेन टेन आ जाएगा, ठीक। अब देखिए स्पेसिफिक फंड, इसका मैं डिटेल पार्ट आपको एडमिशन वाले पार्ट में बता चुका हूँ, सेम टू सेम रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा, बस आपको क्या करना है, ऑल पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट ही करना है। और याद रखना कि ये कब आएगा, ठीक है, जब आपके लाइबिलिटी का पार्ट कम बन रहा है और जो डब्ल्यू सी आर या I F R की बात कर रहे हो, यानी वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, या जो आप फंड बोल रहे हो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व या फंड बोल रहे हो, जो भी आप बोल रहे हो पर्टिकुलर, क्योंकि देखिए डिसोल्यूशन में थोड़ा सा अलग मानते हैं जब मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन जब हम एडमिशन की बात करते हैं और Retirement की बात करते हैं तो उस केस में हम क्या बोल रहे हैं, हमें पता है कि पार्टनरशिप अभी भी रन कर रही है, चल रही है, एडमिशन के टाइम तो है ही और Retirement के टाइम भी हमें पता है कि रिमेनिंग पार्टनर कंटिन्यू कर रहे हैं। तो उस केस में क्या हुआ, जो सारे पार्टनर्स हैं वो क्या करेंगे, जो भी पर्टिकुलर रिजर्व का पार्ट अगर बच जाता है तो वो शेयर करेंगे आपस में, उन्हें मिल जाएगा, तो उनकी कैपिटल बढ़ रही है। तो वो कब अगर बच गया, अगर लाइबिलिटी ज़्यादा हो गई, मान लो लाइबिलिटी फॉर वर्कमैन कंपनसेशन ज़्यादा आ गया, तो उस केस में क्या आ जाएगा, मैंने आपको बताया था कौन आ जाएगा, रीवैल्यूएशन आ जाएगा। ये कौन है, बेटे, और वो कौन है, वो कौन है, रीवैल्यूएशन क्या है, फादर, ठीक है, यानी बाप, तो वो आ जाएगा। कब आ जाएगा, जब लाइबिलिटी का पार्ट ज़्यादा आ जाता है, किससे, रिजर्व से। लेकिन अगर रिजर्व से कम है तो अगर बच जाता है तो उस केस में हम क्या करेंगे, ऑल पार्टनर्स कैपिटल, मतलब पार्टनर्स में वो बढ़ जाएगा। तो ये बोल रहा है if the specific fund such as workman compensation fund और investment fluctuation fund are in excess of actual requirement, मतलब जो इन्वेस्टमेंट का फ्लक्चुएशन हुआ है उस हिसाब से हम बोल रहे हैं कि फंड अभी भी हमारे पास अवेलेबल है। मान के चलो कि इन्वेस्टमेंट की वैल्यू पाँच हज़ार से कम हो गई, लेकिन आपके पास जो फंड बना हुआ है वो एट थाउजेंड बना हुआ है, तो इसका मतलब फाइव थाउजेंड तो आप यूज़ कर लोगे, बाकी जो थ्री थाउजेंड है वो पार्टनर्स में बांट दोगे। लाइबिलिटी आपकी कितनी बन गई, सिक्स थाउजेंड बन गई, रिजर्व कितना है, टेन थाउजेंड पड़ा हुआ है, तो इसका मतलब क्या है, अभी भी आपके पास फोर थाउजेंड अवेलेबल है जो कि पार्टनर्स में बांटने के लिए बचा हुआ है, क्योंकि टेन थाउजेंड में से सिक्स थाउजेंड की लाइबिलिटी आपने सेट ऑफ कर दी रिजर्व में से, बाकी रिजर्व बचा फोर थाउजेंड, तो वो आपने बाकी सारे पार्टनर्स में बांट दिया। अब आप बोलेंगे सर एंट्री, देखो एंट्री मैंने आपको बता चुका हूँ, फिर भी मैंने एक इसमें कवर की है तो वो देख लेना। याद रखना जो भी एक्सेस बचेगा वो किस में बटेगा, ऑल पार्टनर्स में बटेगा, ओल्ड रेशो में ही बटेगा। यहाँ बोल रहा है पी क्यू आर पार्टनर है, थ्री टू वन है, पी रिटायर हो गया, and on that date there was workman compensation fund amount to thirty thousand in the balance sheet, but actual liability on this account was twelve thousand only on that date. नीचे बोलता है ना एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कि लाइबिलिटी फॉर वर्कमैन कंपनसेशन या क्लेम फॉर वर्कमैन कंपनसेशन कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड है। जबकि ये क्या बता रहा है आपका कि जब पी रिटायर हुआ उस वक्त बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड में आपको थर्टी थाउजेंड रिजर्व दिखा रहे थे, जबकि लाइबिलिटी कितने की बनी एक्चुअल में, ट्वेल्व थाउजेंड की। तो इसका मतलब एक्सेस कितना बचा, एटीन थाउजेंड अभी भी बचा हुआ है। अगर आप इसकी एंट्री करेंगे तो क्या करेंगे, W C F account debit कितने से, थर्टी, ठीक है, उसमें से टू लाइबिलिटी कितना करेंगे, to liability for W C कितनी करेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड, बाकी अभी भी तो एटीन बचे, तो एटीन को आपको क्या करना है, बांट देना है। किस में बांटोगे, पी क्यू आर में, थ्री टू वन में, तो कितना होता है, nine thousand, six thousand and three thousand, ठीक। तो ये देखिए workman compensation fund to P Q R, देखिए मैंने यहाँ पे बताया लाइबिलिटी, तो to claim for workman compensation कितना है, ट्वेल्व, बाकी एटीन क्या होगा, पुराने रेशो में बढ़ जाएगा, और पुराने कौन है, वही ऑल पार्टनर्स कैपिटल, ऑल सारे के सारे, ठीक, सिंपल। इसी तरीके से अगर आपका लॉस होता है या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है तो आपको पता है कि वो डेबिट होता है, वो एसेट साइड में होता है, जैसे पी एन एल का डेबिट बैलेंस या जैसे एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर मैंने आपको बताया था, तो आपको बताया आपको उनको क्रेडिट करना है और सारे पार्टनर्स की कैपिटल या करंट अकाउंट में बांट देना है डेबिट। इसका मतलब एक तरीके से उनका हिस्सा कम हो गया और लॉस को कौन बियर कर रहे हैं, पार्टनर्स बियर कर रहे हैं। किसके अकाउंट से, कैपिटल अकाउंट से, नहीं तो करंट। करंट कब आता है, जब फिक्स कैपिटल दी हुई होती है। एक एग्जाम्पल आपको दे रखा है सिंपल सा बेसिक पी एन एल का, फिर भी अगर आपको इसमें एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर ये सारे जोड़ जोड़ देने हैं तो वो पर्टिकुलर आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है, A B C equal partner है, ए रिटायर हो गया and on that date there was a debit balance of fifteen thousand in P N L account. तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट बैलेंस में कितना दे रखा है, फिफ्टीन थाउजेंड। इसका मतलब एसेट साइड में आपको दे रखा होगा बैलेंस शीट में पी एन एल का बैलेंस कितना, फिफ्टीन थाउजेंड। तो आपको क्या करना है, क्रेडिट कर देना है और पार्टनर्स की कैपिटल को डेबिट कर देना है। इक्वल पार्टनर है तो फिफ्टीन थाउजेंड को फाइव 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 में बांट देना, सिंपल सी बात, ठीक। अगर आप क्या करोगे, एडजस्टमेंट के हिसाब से करोगे तो वो जैसे आपने क्या करा एडमिशन वाले पार्ट में करा सेम वैसे करोगे। कहने का मतलब अगर आपको पी एन एल को बांटना नहीं है, अगर आप एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट को बांटना नहीं चाहते, तो उस केस में आप क्या करोगे, जैसे आप गुडविल का ट्रीटमेंट करते हो उसी टाइप से आप सोच के कर लोगे, ठीक है। देखिए क्या होता है कि वो गुडविल का पार्ट और जो रिजर्व का पार्ट ये सारा जुड़ता है और हम बोलते हैं कि यानी रिजर्व या प्रॉफिट का पार्ट और उसमें से लॉसेस का पार्ट लेस होता है, तो जो नेट बचता है उसका जो भी हिस्सा आता है गेनिंग रेशो सेक्रीफाइसिंग रेशो वो बढ़ जाता है। तो वो आपको सोचना पड़ता है, वो आपको देखना पड़ता है। अब मेरे हिसाब से मैं देखता हूँ कि आपको कोई क्वेश्चन कवर करवा दूंगा या आपको खुद को करने के लिए दे दूंगा, फिर मैं देखता हूँ कि आप सही करते हो नहीं करते। मुझे लगता है कि शायद मैं पास्ट ईयर के एमसीक्यूज़ में ही आपको दो तीन और प्रोवाइड कर दूंगा अगर टाइम मिला तो, ठीक। फिफ्थ वाले पार्ट में क्या बोल रहा है, disposal of the amount due to the retiring partner. देखिए मैंने इसमें कोई इतना ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन कवर नहीं किया, एक फिर भी कवर किया जानबूझ के, लेकिन आते नहीं है। और मैंने आपको बताया था कि ये जो पार्ट है डिस्पोजल वाला, ये चाहे तो मैं आपको एडमिशन के केस में भी थोड़ा बता सकता हूँ। कहने का मतलब क्या है, मैं ये मान के चल लूँगा कि देखिए जो मैंने आपको ए बी और सी बताया कि सी एडमिट हुआ, अब मान के चलो कि आपको मैं पार्टनर्स कैपिटल दिखा दूंगा, उसमें ये बोल दूंगा कि देखिए सी रिटायर हो गया। अब आप सोचिए कि अगर सी रिटायर हो गया तो जो उसका बैलेंस आ रहा है टू बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक है, तो उसकी जगह आप क्या करोगे, उसको पेमेंट करोगे। आप फर्म हो, पार्टनर जा रहा है तो उसको पे ही तो करोगे। अब किस में पे करोगे, सबसे पहला केस क्या बोल रहा है, कैश में या चेक से, तो टू कैश या बैंक। आप फर्म हो, आपके पास अभी इतना सफिशिएंट अमाउंट नहीं है, तो आप उसको क्या बोलते हो कि लोन अकाउंट क्रिएट कर देते हैं, मतलब हम अपनी लाइबिलिटी बढ़ा रहे हैं। फर्म यही बोलेगी हम अपनी लाइबिलिटी बढ़ा रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, तो तब तक हम आप क्या कर रहे हैं, आपका जो भी ड्यू अमाउंट है, बैलेंस अमाउंट है, उसको लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। और आपको क्या करेंगे हम, दो साल की इंस्टॉलमेंट में, तीन साल की इंस्टॉलमेंट में, जैसे भी है पे कर देंगे। उसके साथ आपको इंटरेस्ट भी देंगे। क्या देंगे, इंटरेस्ट भी देंगे। या पार्शियली क्या कर दिया, कैश में पे कर दिया, और पार्शियली क्या कर दिया, लोन से रिलेटेड पार्ट आ गया। कहने का मतलब मान लो कि सी रिटायर हुआ और उसको फिफ्टी थाउजेंड देने, उसमें से ट्वेंटी थाउजेंड तो हमने उसको कैश या बैंक दे दिया, वो मान गया, और बाकी थर्टी थाउजेंड में क्या बोल दिया, भाई तीन इंस्टॉलमेंट में देंगे, ten thousand, ten thousand, ten thousand, लेकिन उसके साथ इंटरेस्ट भी देंगे। अब इंटरेस्ट याद रखना हमेशा किस पे निकलता है आपका, कैश प्राइस पे, जिसको हम बोलते हैं आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस। ये नहीं कि टेन टेन पे निकलेगा, थर्टी थाउजेंड पे निकलेगा, फिर उस पर टेन किए पे, फिर ट्वेंटी पे निकलेगा। फिर आपको पता है कि इंस्टॉलमेंट का मतलब क्या होता है, कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट। आप पढ़े लिखे हो, आपने बी कॉम पढ़ी, एम कॉम पढ़ी, ध्यान नहीं रहा तो मैं आपको बता देता हूँ। आउटस्टैंडिंग जो भी ड्यू अमाउंट होता है, आउटस्टैंडिंग क्या होता है, कैश प्राइस होता है, उस पर इंटरेस्ट का पार्ट आपका निकलता है, जो आपने अगर एच पी वाले पार्ट में पढ़ा होगा, हायर परचेज प्राइस वाले पार्ट में, या हायर परचेज इंस्टॉलमेंट से रिलेटेड मेथड जो भी होते हैं, उनसे रिलेटेड में आप देखते हो कि जो भी आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस होती है उस पर इंटरेस्ट निकलता है, और जो इंस्टॉलमेंट होती है उसका मतलब क्या होता है आपका कि जो भी कैश प्राइस की इंस्टॉलमेंट है, जो भी कैश प्राइस की इंस्टॉलमेंट है, तो इसका मतलब क्या हो गया आपका, जो भी प्रिंसिपल अमाउंट है इंस्टॉलमेंट का, उसके साथ इंटरेस्ट जुड़ जाता है और टोटल वो इंस्टॉलमेंट का पार्ट बन जाता है। अभी समझ जाओगे, मैंने शायद इसका एक एग्जाम्पल कवर भी किया है, क्योंकि मैं इनमें देखता ही नहीं हूँ एग्जाम्पल। ठीक है, ये बोल रहा है when the retiring partner is paid nothing in cash then the whole amount due is transfer to his loan account, retiring partners capital to retiring partners loan. Third क्या बोल रहा है, when retiring partner is partly paid in cash and the remaining amount is treated loan. जैसे मैंने आपको बताया, तो अगर पूरा का पूरा लोन माना, पूरा का पूरा पे माना, और अगर पार्शियली कैश माना कि पार्शियली कैश है या बैंक से पे कर रहे हैं, जैसे मैंने फिफ्टी थाउजेंड वाले एग्जांपल में बोला ट्वेंटी कैश है बैंक और बाकी थर्टी क्या चलेगा आपके लोन अकाउंट में चले गया। ठीक है, इस तरीके से हो सकता है। एक चलो मैं आपको एडमिशन वाले में दिखा देता हूँ कि कैसे हो सकता है। अब देखिए मैंने ये ओपन कर लिया है तो मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए मैंने आपको जनरली बताया था ये वाला पार्ट, आपको ध्यान हो adjustment of new partners capital on the basis of old partners capital, ये आपको याद नहीं रखना क्योंकि ये एडमिशन से रिलेटेड है, तो आप ये याद रखिए। अब की मान के चलिए अगर आप Retirement का केस देख रहे हैं तो मान के चलिए तीन पार्टनर थे, पहले से ही थे, ठीक है, यानी पुराने पार्टनर थे सहज, निमिष और गोरी। अगर गोरी रिटायर हो गई, ठीक है, तो उस केस में हो गया जो भी है पर्सन, ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है कि जैसे वो रिटायर हो गई हो गया, तो उस केस में क्या होगा, टू बैलेंस कैरिड डाउन, नहीं आएगा, यानी इनका तो बैलेंस आएगा ही आएगा, लेकिन इससे रिलेटेड बात कर रहा हूँ मैं, गौरी से रिलेटेड। तो अगर पेमेंट कर रहे हो, क्वेश्चन में बोल दिया कि रिटायरिंग पार्टनर जो भी है गौरी को क्या कर दिया हमने, पेमेंट कर दिया, तो टू बैंक आ जाएगा या टू कैश आ जाएगा। जैसे भी आपका अकाउंट खुला हुआ है उसके हिसाब से, आपकी जैसे भी बैलेंस शीट बनी हुई है उसके हिसाब से सोच के कर सकते हैं आप, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि अगर बैलेंस शीट में बैंक अकाउंट है तो बैंक से करोगे, कैश है तो कैश से। अगर नहीं है, कम पड़ रहा है, तो उस केस में क्या करोगे, आपका एक क्वेश्चन में कभी-कभी ये भी आता है कि आपने सफिशिएंट अमाउंट का लोन ले लिया, तो आप क्या करते हो, entry bank account debit to bank loan, क्योंकि अगर आपके पास पैसा ही नहीं है और आप बैंक से कैसे पे करोगे, या तो बैंक ओवरड्राफ्ट होगा तो टू बैंक करते ही वो बैंक ओवरड्राफ्ट हो जाएगा, या क्वेश्चन में बोल देगा कि आपने सफिशिएंट अमाउंट बैंक से लोन ले लिया। ऐसे भी आते हैं क्वेश्चन, ठीक है, मैंने तो बहुत बार करवाए हुए हैं, ठीक है। मेरे पास पीडीएफ भी पड़ी हुई है राजस्थान बोर्ड से रिलेटेड जो किताब है ना उससे रिलेटेड, तो अगर आपको चाहिए तो देख लेना, मांग लेना, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। पर उसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अगर आपके पास टाइम है प्रैक्टिस करने के लिए तो बहुत सारे आप कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास क्या होगी, ट्वेल्थ की जो भी बुक है डी के गोयल उससे रिलेटेड, या एस सी शर्मा भी होगी, ठीक है, जनरली जो C B S E board ये वाले पढ़ते हैं, तो आप जनरली वहाँ से जाके देख लेना, उसमें आपको पता चल जाएगा। अब देखिए इसके अलावा आप क्या बोल सकते हो, टू गोरीज लोन अकाउंट, ठीक, समझ गए, क्योंकि देखो Gauri's capital account debit to Gauri's loan, retiring partners capital account debit to retiring partners loan account, ये आ जाएगा। नहीं तो मान के चलो ये बोलता कि सोलह आठ सौ पच्चीस किससे करा पे, कैश से या बैंक से, तो टू बैंक हो जाता, और बाकी क्या हो जाएगा, बाकी क्या हो जाएगा, गोरीज लोन अकाउंट, तो जो गोरीज लोन अकाउंट है यू बन जाएगा, और कितना बन जाएगा, वन लाख, ठीक, समझ गए। तो क्वेश्चन में जैसा बोलेगा, क्वेश्चन में बोलेगा सिक्सटीन एट ट्वेंटी फाइव पे कर दिया और बाकी क्या जाएगा, लोन में ट्रांसफर होगा, तो आप ऐसे कर दो वन लाख। अब लोन का अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। जब आप लोन का अकाउंट क्रिएट करते हो तो आप क्या लिखते हो, बाय गोरीज कैपिटल, क्योंकि दिमाग लगाइए एंट्री क्या होती है, Gauri's capital account debit to Gauri's loan, तो गोरीज लोन क्या है, क्रेडिट, तो गोरीज के लोन अकाउंट के क्रेडिट में बाय गोरीज कैपिटल आएगा, कितने से, वन लाख से। फिर अगर आपने उस पर क्या बोला कि एक एक साल में ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड पे होंगे, मतलब फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में, ठीक है, ईयरली एनुअली, तो आप क्या करोगे, वन लाख का इंटरेस्ट निकालोगे। जैसे इंटरेस्ट की रेट टेन परसेंट दे रखी है तो वन लाख का टेन परसेंट, अगर इंटरेस्ट की रेट कुछ भी नहीं दे रखी लेकिन बोला है कि एक तरीके से लोन मान लिया और कुछ भी नहीं बोल रखा, तो जब कुछ भी नहीं बोल रखा तो उस केस में इंटरेस्ट की रेट कितनी होती है, सिक्स परसेंट, याद रख लेना, ये आपको पता ही है in the absence of partnership deed, ठीक। तो जब भी लोन का अकाउंट क्रिएट कर दिया तो पार्टनर को इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, कुछ भी नहीं बोले तो क्या दोगे, सिक्स परसेंट के हिसाब से दोगे। कहाँ गया, ये रहा, ठीक। अब आपको बोल रखा है ये सेटलमेंट जो मैंने आपको बताया, settlement of loan of the retiring partner, loan of the retiring partner is dispose of according to pre decided terms and condition among the partners. देखिए सीधी सी बात है, वो पार्टनर कब मानेगा रिटायरिंग, वो तो ये बोलेगा नहीं मुझे पूरा अमाउंट दो, लेकिन सामने वाले कन्विंस करने ही करेंगे फर्म कि अभी इतना ही अमाउंट है, आपको भी पता है कि हमारे पास कैश का है, बैंक का बैलेंस क्या चल रहा है, तो हम आपको क्या कर रहे हैं, इंस्टॉलमेंट में इक्वल में जो भी है आपको क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं, और उसके साथ हम आपको इंटरेस्ट भी दे देंगे। Normally the principal amount is paid in few equal instalment. देखिए प्रिंसिपल जब भी होती है तो वो होती है कैपिटल वैल्यू या कैश वैल्यू, याद रखना।
तो आपको पता है कि इंटरेस्ट अलग से होता है, ठीक। In such case interest is credited to loan account on the basis of amount outstanding at the beginning of each year. अब देखिए आउटस्टैंडिंग कौन सा अमाउंट होगा, outstanding principal amount, outstanding cash price, ठीक। And the amount paid is debited to loan account. तो जब भी अमाउंट पे करोगे लोन का तो लोन अकाउंट को डेबिट करोगे। इंटरेस्ट कहाँ क्रेडिट कर दोगे, लोन अकाउंट में। इसका मतलब क्या, जब भी इंटरेस्ट ड्यू होता है, खर्चा एक्सपेंस डेबिट, तो इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट। लोन देना है, दिया नहीं, तो आपको पता है कि आप इंटरेस्ट जो दोगे वो कैसे दोगे, जो भी इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है उसके साथ दोगे। इसलिए जैसे ही ड्यू होती है इंटरेस्ट ऑन लोन की एंट्री, तो आप क्या करते हो, interest, interest account debit to retiring partners loan, और जैसे ही पेमेंट करते हो तो retiring partners loan account debit to cash या बैंक, जिसमें देखिए क्या बोल रहा है, इंक्लूडिंग इंटरेस्ट, याद रखना। तो इसका मतलब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट होता है इसमें, ठीक है। तो यहाँ बोल रहा है A B C A partner, B retire हो गया फर्म से एक जनवरी पंद्रह को। On the date of his retirement rupees sixty six thousand were due to him. It was decided that the payment will be done in three equal yearly installment together with interest at the rate ten percent per annum on unpaid balance. Prepare B's loan. देखिए बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है। अब इसमें जैसे तरीका क्या दे रखा है, इसमें तो नॉर्मल आपको बोल रखा है कि जो भी पेमेंट होगा वो क्या होगा, तीन इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट। तो आपको बताया कि सिक्सटी सिक्स थाउजेंड ड्यू था, जैसे ही वो रिटायर हुआ तो इसका मतलब उसका जो बैलेंस दिखाता, अब बैलेंस की जगह हमने क्या बोला, लोन के थ्रू पे करेंगे, लोन के फॉर्म में। तो बी रिटायर हुआ तो हम क्या करेंगे, टू बीज लोन। तो आप माइंड में सोचिए ऊपर बीस कैपिटल बना हुआ है, पार्टनर्स कैपिटल, ठीक है। तो B's capital to B's loan, to B's loan में क्या आएगा, बाय बीस कैपिटल सिक्सटी सिक्स, ये आपको ध्यान आ गया। अब आपको ये ध्यान देना ईयरली, अगर हाफ ईयरली होता है तो अलग चीज़ होती है, क्योंकि आपको पता है कि हाफ ईयरली का मतलब वन एंड हाफ ईयर में पार्ट खत्म, क्योंकि तीन हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट होगी, तो इसका मतलब सिक्स सिक्स सिक्स, तो डेढ़ साल, मतलब वन एंड हाफ ईयर में सारा पार्ट खत्म। लेकिन जब तीन इक्वल ईयरली हो तो तीन साल पूरे होंगे। तो इस केस में देखो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का कितना परसेंट इंटरेस्ट है, ये देखिए टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से। और एक और चीज़, हाँ यही था इसमें तो, तो वैसे तो इंटरेस्ट की यहाँ पे दे रखी है, तो यहाँ देखो बाय इंटरेस्ट टेन परसेंट, sixty six thousand का टेन परसेंट कितना है, sixty six hundred, sixty six thousand plus sixty six hundred कितना होता है, सेवेंटी टू सिक्स हंड्रेड। अब देखिए ट्वेंटी टू कैसा आया, सिक्सटी सिक्स जो आपकी कैश प्राइस है टोटल जो मिलेगी, जो कि बी को मिलती, लेकिन बी को क्या है तीन इंस्टॉलमेंट में ट्वेंटी टू थाउजेंड तो मिलेंगे ही, ठीक, प्लस उसके अलावा जो हर साल का इंटरेस्ट है, तो आपको पता है कि पहले साल का इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, दूसरे साल का कम होता जाएगा। क्यों? क्योंकि आउटस्टैंडिंग पे निकल रहा है, और आउटस्टैंडिंग का मतलब क्या है, जो भी बैलेंस बच के आ रहा है। तो आप देख सकते हैं twenty two thousand plus sixty six hundred, twenty eight thousand six hundred. अब देखिए to balance carried down forty four ही बचा। और याद रखना ये देखो दो इंस्टॉलमेंट का पार्ट ही बचा है और कैश प्राइस ही बची है, क्योंकि इंटरेस्ट हमेशा किस पे निकलता है, कैश प्राइस पे निकलता है, जो कि आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस होती है। फिर देखिए आपको पता है कि अगले साल का एक जनवरी सोलह आ गया, यही आया। इस केस में देखिए फोर्टी फोर थाउजेंड, उसका ten percent forty four, forty eight four hundred. अब देखिए यहाँ पे क्या आएगा, twenty two thousand plus forty four hundred, twenty six four hundred, balance carried down. अब देखिए टू बाई की तरफ मत जाना कि मैंने क्यों नहीं लिखा है, मैंने बताया कि आपको मैंने ये प्रिंट कहीं से जैसे लिया हुआ है तो ये मिस्टेक करते हैं, तो आपको इस पर नहीं जाना, चाहे डेट पे भी मत जाइए, क्योंकि सिंपल पार्ट पता है कि आपको पहला साल है, दूसरा साल है। अब देखिए दो हज़ार सत्रह बीच में डाल दिया, जबकि आपको पता है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह ही होता है, इकतीस दिसंबर दो हज़ार, तो उसको छोड़िए आप, तो नॉर्मल क्या है ध्यान दीजिए कि जो मैं बता रहा हूँ, ठीक। अब ट्वेंटी टू आ गया, अब ट्वेंटी टू के बाद देखिए इंटरेस्ट का पार्ट क्या आ गया, ट्वेंटी टू हंड्रेड आ गया, ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड, और यहाँ पे देखिए लास्ट में टू बैंक पेमेंट हो गया, तो बैलेंस कुछ भी नहीं बचा। आप चाहे देख सकते हैं ये twenty two thousand plus twenty two hundred ही है, तो कैश प्राइस प्लस इंटरेस्ट एक तरीके से पेमेंट होता जा रहा है, जो भी बैलेंस बचता जा रहा है वो कैश प्राइस बचता जा रहा है, उस पर इंटरेस्ट ड्यू निकल के आता जा रहा है। अगर आपका छः छः महीने का पार्ट है, चार इंस्टॉलमेंट है, तो उस हिसाब से आ जाता, ठीक है, पाँच है छः है जो भी उसके हिसाब से आ जाता, हाफ ईयरली आ जाता। एक वो भी होता है एनुटी सस्पेंस भी बनता है, हमारे राजस्थान बोर्ड में तो कराते थे, लेकिन देखिए मैंने क्या करा कि जब भी कंटेंट देखा, अब आपको बताया कि यूजीसी सीबीएसई, तो उसके हिसाब से आप देखोगे तो मेरे हिसाब से आने के उसके चांस नहीं है, क्योंकि आज तक ही नहीं आया। और जब मैंने पार्टनरशिप के क्वेश्चन भी देखे तो ऐसे बेसिक बेसिक आए हैं, बस क्या आए हैं ज़्यादातर आपके प्रॉफिट शेयरिंग रेशो का पार्ट आया है और कुछ नहीं आया, या हिडन गुडविल निकालने का पार्ट आया, और दो तीन और केस आए होंगे तो आए होंगे, वरना इससे ज़्यादा टिपिकल पार्ट आपका आया भी नहीं है। तो मैंने तो आपको बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर बता दिया, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारे आप लोन अकाउंट के पार्ट कर सकते हो। मेरे पास तो केसेस पड़े हैं, मैंने बताया ना पीडीएफ है, तो अगर आप चाहें तो वो पीडीएफ में देख सकते हो, या आपके पास जो बुक है उसके हिसाब से और भी देख सकते हो। मैं तो एक तरीके से आपको थोड़ा सा कंटेंट बता रहा हूँ कि हाँ ऐसा होता है, ताकि आपके माइंड में थोड़ा सा पार्ट आता जाए। अब देखिए एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, तो आपने बोला सर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल तो एडमिशन में देखा था, जिसमें आपने बोला दो केस होते हैं सर, तीसरा भी आपने बोला था हो सकता है, जिसमें आपने बोला था न्यू पार्टनर की कैपिटल के बेसिस पे सारे पार्टनर्स की कैपिटल निकल रही है या ओल्ड पार्टनर की कैपिटल निकल रही है, पहला केस। दूसरा क्या बोला, पुराने पार्टनर्स के कैपिटल के बेसिस पे प्रोपोर्शनेट कैपिटल निकल रही है नए पार्टनर की। और तीसरा क्या कि कैपिटल का अमाउंट आपको दे रखा है और वो सारे पार्टनर्स में बढ़ जाएगा, टू कैश या बाय बैंक हो जाएगा। अब खुद सोचिए इसमें क्या होगा, इसमें भी केस हो सकते हैं तीन, इसमें भी क्या है हमारी जो बुक है आरबीएससी की, लेकिन मैंने नहीं कराया। क्यों नहीं कराया? क्योंकि जैसे मेरे को लगा कि यार ये तो आएंगे ही नहीं, इसमें आएंगे भी तो मैं क्वेश्चन के थ्रू आपको वैसे ही कवर करवा रहा हूँ। तो यहाँ पे बोल रहा है कि Retirement या डेथ होती है तो रिमेनिंग पार्टनर बच जाएंगे, उनकी जो भी एडजस्टेड कैपिटल होगी बची हुई, उनका जो भी बैलेंस बचा होगा। आप सोचिए कि अभी मैंने पार्ट में यहाँ पे बताया आपको इसमें, तो मान के चलिए कि गोरी रिटायर हो गई, तो ये जो एडजस्टेड कैपिटल बची हुई है इसका टोटल कीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करो, उसको नए रेशो के हिसाब से निकाल लीजिए, सहज और निमिष का जो भी नया रेशो होगा उसके हिसाब से निकाल लीजिए। और ये बैलेंस मत लिखिए, लिखिए ये वाला और ये वाला बैलेंस मत लिखिए, जो नॉर्मल बैलेंस आपने निकाला है, जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांटा है उसमें लिख लीजिए। अब जो भी डिफरेंस आएगा वो टू बैंक और बाय बैंक हो जाएगा।
जो भी डिफरेंस आएगा टू बैंक और बाय बैंक। आपने बोला सर क्वेश्चन में पहले से ही बोल दिया कि अब नए, अब जो पार्टनर जो बचे हुए हैं उनकी कैपिटल कितनी होगी, टू लाख होगी और वो इक्वल बटेगी। तो मैं क्या बोलूँगा, to balance carried down one lakh one lakh कर दो, जो भी डिफरेंस आएगा वो टू बैंक बाय बैंक आ जाएगा। तो देखिए केस अपने आप बन गए ना, तो केस तो अपने आप बन जाते हैं। तीसरा केस क्या आएगा, ठीक, अब वो देख के बताऊंगा क्योंकि देखिए नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, मैं बोलता रहूँगा पाँच मिनट ख़राब हो जाएंगे। ठीक, तो आपको मैं क्या है एंट्री के हिसाब से बताऊँगा, और चाहे तो आपको जो आर बी एस सी का मेरे पास पी डी एफ का पार्ट है तो उसके हिसाब से भी मैं एक और केस बता दूंगा, ये वाली है तो इससे रिलेटेड मैं आपको एक और पार्ट बता दूंगा। पर अभी देखिए क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है at the time of retirement that the remaining partners may decide to adjust their capital in their new profit sharing ratio, then the sum of their capital will be treated as the total capital of new firm. Sum of their capitals will be treated as the total capital of new firm. तो आपने बोला सर जो रिटायर हुआ उसकी कैपिटल नहीं ली, देखो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, ठीक है, जो रिटायर हुआ उसकी लेनी है नहीं लेनी वो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, क्वेश्चन में क्या लाइन दे रखी है उसके हिसाब से। नहीं तो हम क्या करते हैं जो बाकी पार्टनर है उनकी कैपिटल ही लेते हैं। ठीक, which will be divided in their new profit sharing ratio. अभी एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगा। एक्सेस और deficiency of capital in the individual capital account is calculated. ये बोल रहा है सच एक्सेस और shortage is adjusted by withdrawal और कॉन्ट्रीब्यूटेड इन कैश और transferring to partners current account. ये बोला जो एक्सेस या शॉर्टेज है जो भी है वो टू बैंक या बाय बैंक, विड्रॉल मतलब निकाल दिया जाएगा टू बैंक, आपको बताया या टू करंट भी आ जाता है कभी कभी, अगर आपको फिक्स कैपिटल के हिसाब से बोल दिया, फिक्स कैपिटल तो नहीं, आपको ये बोल देगा कि जो भी विड्रॉल या कंट्रीब्यूशन है उसका एडजस्टमेंट करंट अकाउंट के थ्रू होगा या करंट अकाउंट में ट्रांसफर होगा, तो आपको वो करनी पड़ेगी। अगर बोलेगा कि वो कैश से होगा जो भी एडजस्टमेंट है विड्रॉल या कंट्रीब्यूशन, तो टू बैंक बाय बैंक या to cash by by cash कर दोगे। अब एंट्री नीचे दे रखी है आपको जर्नल, क्या दे रखी है, for excess capital withdrawn by the partners. आपको बताया कि अगर आप एक पार्टनर हो, आपको बैलेंस क्या है नई कैपिटल के हिसाब से बोल दिया कि कम ही रखना है, जबकि आपका बैलेंस पहले ज़्यादा आ रहा था, तो उस केस में क्या करेंगे, पहले आपका बैलेंस ज़्यादा आ रहा था, अब आपको कम मेंटेन करना है, तो उस केस में आप निकाल लोगे, जो भी आपका एक्सेस पार्ट बचा हुआ है वो आप निकाल लोगे। ठीक है, उसी तरीके से आपको क्या बोल दिया, अब आपको बैलेंस ज़्यादा रखना है टू बैलेंस में, जबकि पहले कम आ रहा था, तो आपसे मांगा जाएगा, मांगा जाएगा तो क्या होगा, आपकी डेफिशिएंसी है, उस केस में क्या होगा, आप लेके आओगे फॉर्म में, तो लेके आओगे तो फर्म के पास आ रहा है कैश है बैंक, और फर्म की लाइबिलिटी भी बढ़ रही है क्योंकि पार्टनर लेके आ रहा है, या करंट अकाउंट से भी आप कर सकते हो। जनरली आपको मैंने बताया क्वेश्चन में बोल देगा कि करंट अकाउंट के थ्रू एडजस्टमेंट करना है। अब देखिए बड़ा तो पार्ट आएगा नहीं, याद रखना, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि आप में इतना तो दिमाग है, नॉलेज है कि जब सर बताते हैं कि बाय बैलेंस, तो देखिए सहज निमिष गोरी, तो आपके तीनों का बैलेंस दे रखा होगा, क्योंकि गोरी क्या है पुरानी पार्टनर है ये मान के चलो, जनरल रिजर्व तीनों में बढ़ जाएगा। ये प्रीमियम फॉर गुडविल ऐसे नहीं आता, ये एडमिशन में आता है। लेकिन जब हम Retirement डेथ की बात करते हैं तो उसमें हम क्या बोलते हैं, रिमेनिंग पार्टनर, तो रिमेनिंग मतलब जो सेक्रीफाइसिंग है, तो मान के चलो सहज और निमिष सेक्रीफाई सॉरी सेक्रीफाइसिंग बोल रहा हूँ, गेनिंग है, तो सहज और निमिष क्या कर रहे हैं, गेन कर रहे हैं, और गोरी क्या है, जाने वाला है, तो उसे हिस्सा मिल रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, Sahaj capital account debit, Nimish capital account debit.
टू गोरी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू गोरी। तो ये बाई सहज बाई निमिष। अब आपको पता है ना सहज में कोई सहज का अमाउंट थोड़ी जाएगा, क्योंकि एंट्री बोली है Sahaj capital account debit, Nimish capital account debit to Gauri, तो गोरी को अमाउंट मिलेगा, तो यहाँ पे जुड़ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे जैसे हम क्या करेंगे, टू गोरी करेंगे, तो सहज में से जा रहा है अमाउंट और निमिष में से जा रहा है, तो सहज की कैपिटल में से कम हो रहा है और निमिष की कैपिटल में से कम हो रहा है, क्योंकि एंट्री बोली है सहज कैपिटल अकाउंट डेबिट, तो डेबिट हो रही है उनकी, देखो डेबिट हो रही है, निमिष की डेबिट हो रही है, और क्रेडिट किसकी हो रही है, गोरी की हो रही है, तो गोरी में अमाउंट जाएगा और यहाँ पे क्या होगा, सहज में और निमिष में जाएगा। फिर उसके बाद जो एक तरीके से गोरी से रिलेटेड बच, बच गया, तो वही to bank to loan generally यही पार्ट आपका आएगा। तो ये बोल रहा है कि उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अगर एडजस्टमेंट का हमें बोल दिया कैपिटल में, तो जो भी सहज और निमिष मतलब रिमेनिंग पार्टनर का बैलेंस आ रहा है वो हमें देखना पड़ेगा। तो यही आपको बता रखा है, ठीक। तो यही आपको एडजस्टमेंट बता रखा है और एडजस्टमेंट के बाद आपको कैपिटल का बैलेंस बता रखा है। ये बोल रहा है एक्स वाई जेड पार्टनर है, समझ गए, टू टू वन है, एक्स रिटायर हो गया, and after all adjustment the capital account of Y and Z have a balance of rupees seventy and fifty respectively. याद रखना पुरानी गुडविल का ट्रीटमेंट वही है, to goodwill, deferred revenue expenditure का वही है, पी एन एल के डेबिट बैलेंस का वही ट्रीटमेंट है कि सारे पार्टनर्स में बढ़ जाएगा। उसके बाद एडजस्टमेंट के बाद जो बचे तो वो कितने बचे, वाई और जेड में सेवेंटी और fifty. They decide to adjust their capitals in new profit sharing ratio by withdrawing और ब्रिंगिंग कैश। अब देखिए they decide, इन दोनों ने डिसाइड किया कि वो अपनी कैपिटल को एडजस्ट करेंगे, तो इसका मतलब एक्स की कैपिटल की रिक्वायरमेंट थी नहीं, वो अपनी कैपिटल को क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे किसके रेशो में, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। तो हमें पता है कि टोटल कैपिटल और वाई जेड की ही जरूरत थी वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी का आपको पता है कि नया रेशो क्या है, बताइए, सोचिए। ये पहला केस है जहाँ पे आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी और एक्स रिटायर हो गया, तो उस केस में नया रेशो ही यही गेनिंग है और यही नया है, तो हमें नए रेशो में बांटना है। तो वन ट्वेंटी को जैसे टू अपॉन थ्री करोगे तो एटी आएगा और वन अपॉन थ्री करोगे तो फोर्टी आएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि जब आपका अगर बैलेंस, खुद दिमाग लगाइए, आपने कई सीबीएसई वालों ने जनरली ये पढ़ा होगा कि सेवेंटी और फिफ्टी लिखते थे, ठीक है, फिर उसके बाद उनको क्लोज कर देते थे, फिर वापस से क्या करते थे, पार्टनरशिप कैपिटल का अकाउंट उसके नीचे ही खोलते थे और इस बैलेंस कैरिड डाउन की जगह ब्रॉड डाउन कर देते थे बाय बैलेंस, और सेवेंटी और फिफ्टी लिख देते थे। यही बताया होगा आपको। फिर आपको क्या बोलते थे कि टू साइड में आओ और एक लाइन छोड़ के टू बैलेंस कैरिड डाउन लिख दो। और ये बोला कि टू बैलेंस कैरिड डाउन क्यों लिख रहे हो, क्योंकि अब जो वन ट्वेंटी है उसका नया बैलेंस क्या होगा, two is to one ratio में कि एटी और फोर्टी होगा, ऐसे बोलते थे आपको। तो आप खुद सोचिए कि यहाँ सेवेंटी या एटी, तो भैया जो ये पार्टनर है, यानी जो हम बोल सकते हैं कि कौन, वाई, वो क्या बोलेगा, वो दस हज़ार लेके आएगा। क्यों लेके आएगा? क्योंकि उसका बैलेंस उसको अब ज़्यादा मेंटेन करना है, जबकि पहले कितना मेंटेन करता था वो सेवेंटी ही मेंटेन करता था। ये मान के चलिए एडजस्टमेंट के बाद। वैसे ही जो जेड है वो फिफ्टी मेंटेन करता था, अब उसको फोर्टी मेंटेन करना पड़ रहा है, तो वो दस हज़ार निकाल लेगा। तो देखिए ये दस हज़ार लेके आ रहा है और ये दस हज़ार क्या कर रहा है, टू बी पेड। इसका मतलब क्या है, इसे पे किया जाएगा। ये ब्रॉट इन, ये लेके आएगा और जेड को कितने दिए जाएंगे, दस हज़ार वापस से दे दिए जाएंगे, क्योंकि जेड को कम मेंटेन करना है, जबकि जेड पहले क्या करता था, ज़्यादा मेंटेन करता था। तो अब कम मेंटेन करना है तो जेड को वापस दे दिया जाएगा। तो जब भी आप नई कैपिटल नए रेशो के हिसाब से निकाल रहे हो, मतलब वन ट्वेंटी का पार्ट है, चाहे आपका पुरानी कैपिटल ही दे रखी है, लेकिन टोटल के बाद उसको नए रेशो में बांट दिया तो उस केस में एट्टी फोर्टी। आपने बोला होता कि सर अगर क्वेश्चन में आपको बोलता कि नई कैपिटल वन फिफ्टी ऐसे बोल देता, तो आपको बताया कि वन फिफ्टी को टू इस टू वन में बांटते तो वन लाख और फिफ्टी ऐसे आता, तो वन लाख और सेवेंटी का गैप थर्टी, क्योंकि पहले कितनी थी सेवेंटी, अब वन लाख मेंटेन करनी है तो ये तीस हज़ार लेके आएगा। एंट्री क्या होती है, bank account debit to Y's capital. तो कभी भी अगर आपको दिक्कत हो रही हो तो याद रखना जो आपने क्लोजिंग बैलेंस, आपकी जो एक्चुअल कैपिटल है उसको बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन कर दो, क्योंकि आपने टू बैलेंस कैरेट डाउन लिखा होगा तो उसको सेवेंटी और फिफ्टी लिख दो। और यहाँ पे अब आप सोचो कि नई कैपिटल क्या आएगी, तो नई कैपिटल क्या होगी, जो क्वेश्चन में आपको बोल रखी है कि नया रेशो उसके हिसाब से आपकी वन ट्वेंटी बढ़ जाएगी, तो एट्टी और फोर्टी कर देते, फिर जो भी डिफरेंस आ रहा है वो टू बैंक बाय बैंक या टू करंट बाय करंट कर देना। तो कभी भी आपको रटने की ज़रूरत नहीं होगी, या एक तरीके से आप समझ जाओगे सारा का सारा पार्ट। तो देखिए ten thousand ten thousand, bank account debit to Y's capital, और यहाँ पे क्या हो रहा है, जेड को दिया जा रहा है तो जेड्स कैपिटल टू बैंक, क्योंकि उसको क्या बोल रहे हैं, अब तुझे फिफ्टी मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले फिफ्टी था, अब तुझे फोर्टी मेंटेन करने की ज़रूरत है। समझ गए, दिख रहा है, अब तुझे फोर्टी मेंटेन करने की ज़रूरत है, तो दस हज़ार ले ले, तो जेड को दे दिए, जेड्स कैपिटल टू बैंक। वैसे ही देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है लेसन फोर्टीन में, चलिए आपको एक बार हल्का सा हिंट दिखा देता हूँ कि जो मैं आपको बोल रहा था ना कि पीडीएफ जो है उससे रिलेटेड। देखिए इस तरीके से इसमें प्रॉपर केस बने हुए हैं। ये एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल आपको दे रखी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं when total capital of new firm is given, यानी पहले से अगर आपको टोटल कैपिटल दे रखी है तो आपको स्टेप भी दे रखे हैं, तो वो स्टेप तो देखिए आपको खुद ही पता चल जाता है कि यार सबसे पहले एडजस्टेड कैपिटल आपको पता रहनी चाहिए, फिर उसके बाद टोटल कैपिटल आपको क्वेश्चन में दी होगी, तो टोटल कैपिटल को आप क्या करोगे, नए प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दोगे। अब आपको बताया कि जैसी जो एडजस्टेड कैपिटल अलग अलग पार्टनर की दी हुई है और जो आपने टोटल कैपिटल आपको क्वेश्चन में दी हुई है उसके बेसिस पे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दी, ठीक है। अभी जो हमने क्वेश्चन पढ़ा था वो सेकंड केस का है, यहाँ पे फर्स्ट केस में क्या बता रहा हूँ, पहले से अगर कैपिटल आपको दी हुई है तो आप बांट दोगे, फिर जो डिफरेंस आएगा वो सरप्लस या डेफिसिट होगा, तो वो कहाँ एडजस्ट कर दोगे, उनके कैश अकाउंट में, बैंक अकाउंट में या करंट अकाउंट में, ये बोल रहा है।
ठीक है, तो कैश बैंक या करंट अकाउंट उसमें एडजस्ट कर दोगे तो एक एंट्री ये होगी, एक एंट्री होगी, ये देने की होगी और ये लेने की होगी। ये फर्म एक तरीके से क्या कर रही है, मंगा रही है ये वाला पार्ट, और ये फर्म क्या कर रही है, दे रही है पार्टनर्स को। सीधी सी बात है। तो ये इलस्ट्रेशन 11 भी इससे रिलेटेड है, जहाँ पे आपको क्या बोल दिया कि सी रिटायर हो गया, ए और बी थे, ए बी सी थे, सी रिटायर हो गया और इनकी कैपिटल दे रखी है। अब देखिए ये कैपिटल दे रखी है, लेकिन यहाँ पे देखो नए फर्म की कैपिटल कितनी है, 50, और देखो 50 आपको दे दी, पर जनरली वो इसके कंपैरिजन में दोनों के साथ ही दे दी। ये सी रिटायर हो गया, पर ज़रूरी नहीं है, तो कॉन्सिडेंस है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन में 80 भी बोल सकता था, 1 लाख भी बोल सकता था, वैसे बोल सकता था, ठीक है। वो उस हिसाब से अमाउंट ज़्यादा कम आ जाता, उस हिसाब से अमाउंट ज़्यादा कम आ जाता। पर देखिए 50 को क्या बोल रहा है नए प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में, तो आप खुद सोचिए कि ए और बी में 50 को बांटा तो 25 25, पहले कितने थे इसके 30, अब इसको 25 ही मेंटेन करने, तो ये क्या करेगा, निकाल लेगा पैसे। इसके 20 मेंटेन थे लेकिन अब इसको 25 मेंटेन करने, तो ये 5000 लेके आ जाएगा, जो अभी भी बताया मैंने। तो चाहे फर्स्ट केस देखिए या सेकंड, फर्स्ट केस में बस क्या है, टोटल कैपिटल आपको दी हुई होती है, और जब आप सेकंड केस देते हो देखते हो तो उसमें आपको कैपिटल नहीं दी हुई होती है, तो उस केस में आप क्या करते हो, aggregate of adjusted capital of remaining partner capital. तो यहाँ पे देखिए आपको ए बी सी पार्टनर है, ए रिटायर हो गया, ठीक है, तो रेशो क्या बच गया, सॉरी बी और सी बच गए, तो बी और सी की कैपिटल क्या है, 50 प्लस 40, 90,000। इस 90,000 को आप क्या करोगे, नए रेशो में बांट दोगे। अगर आपको नया रेशो नहीं दे रखा तो आप क्या बोलोगे, थ्री टू टू ही नया रेशो है क्योंकि ए रिटायर हुआ है। क्या हुआ है, ए रिटायर हुआ है। लेकिन देखिए इसको भी पढ़ना पड़ता है क्योंकि फिर तीसरा केस आप क्या बोलोगे, सर आप सारी कैपिटल क्यों ले रहे हो, मतलब जो जा रहा है पार्टनर उसकी कैपिटल भी क्यों ले रहे हो, क्योंकि अभी तो आप क्या कर रहे हो, जो रिमेनिंग पार्टनर है उसकी कैपिटल ले रहे हो। क्योंकि देखिए यहाँ बोला capital of reconstituted firm will be readjusted by bringing in और paying cash so that future capitals of B and C in their profit sharing ratio, pass necessary journal entries. तो आपको क्या बोल रहा है कि एक तरीके से बी और सी की जो कैपिटल है वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में हो जाए, तो आपका बी और सी की जो फ्यूचर कैपिटल्स बोल दी, so that future capitals of B and C, तो आपको पता है कि बी और सी की जो कैपिटल थी वो 50 प्लस 40 90 थी, तो वहाँ पे ए का कंटेंट लिया ही नहीं गया, तो इसलिए हमने सिर्फ बी और सी का पार्ट लिया और 90 को बांट दिया किस रेशो में, यहाँ कुछ नहीं बोल रखा, तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या होगा, उसका 5 प्रपोर्शन हट जाएगा और थ्री टू टू। अब देखिए 54 और 36 बांट दिया, जबकि पहले कितनी थी, 50 और 40 दे रखी थी, तो जो डिफरेंस है वो 4000 आ गया, एक में प्लस का आ रहा है, एक में माइनस का आ रहा है, ठीक है, यानी एक में जो ये माइनस का पार्ट आ रहा है उसमें क्या बोल रहा है, नई कैपिटल 36 मेंटेन करनी है, जबकि पहले कितनी थी 40, तो इसको 4000 कम मेंटेन करनी है, तो ये 4000 निकाल के चले आएगा, सीज कैपिटल टू कैश, जबकि इसको 4000 ज़्यादा मेंटेन करनी है तो इससे लिया जाएगा। आ गया। अब मैं तीसरा जो अभी आपको एग्जाम्पल बताऊंगा तो वो तीसरे केस से रिलेटेड है। इसमें जनरली क्या बोल रहा है कि जब भी रिटायरिंग पार्टनर को पे किया जा रहा है तो through amount brought by the remaining partners in a manner to make their capital proportionate to their new profit sharing ratio. ऊपर वाली लाइन में जनरली आप देखोगे इसमें क्या बोल दिया, फ्यूचर कैपिटल उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हो जाए। फ्यूचर कैपिटल कितनी थी, 50 और 40 थी, 90 ही थी।
इसका मतलब आपने ए जो रिटायर हुआ था उसका पार्ट नहीं लिया, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, जब रिटायरिंग पार्टनर को पे किया जा रहा है किसके द्वारा, रिमेनिंग पार्टनर द्वारा, इस मैनर में कि जो देयर कैपिटल, अब देयर मतलब क्या हुआ, सबकी कैपिटल ए बी सी सबकी कैपिटल किसके प्रोपोर्शन में हो जाए, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हो जाए। इसमें दो केस आते हैं। देखिए मैंने सिर्फ ये केस लिया है, ये आपका ज़रूरी नहीं है आए, मैंने सिर्फ क्या करा है, जब एग्जाम्पल कवर किया है तो यही कवर किया है, जिसमें मैंने क्या ली है। अब देखिए मैंने बी और सी की कैपिटल नहीं ली, मैंने क्या लिया, total adjusted capital of all partner ली हुई है। चाहे अगर आप ये केस देखना चाहते हो तो मैं ये इलस्ट्रेशन आपको कवर करा दूंगा, ये इससे लिंक है, ठीक है। पर मैं एक बार ये वाला जो है पार्ट, ये सिंपल पार्ट है, तो ये मैं आपको इस पर्टिकुलर इलस्ट्रेशन के थ्रू कवर करा देता हूँ जो कि ये दे रखा है, ठीक। अब आप याद कर लीजिए पिछले इलस्ट्रेशन में मैंने आपको क्या बताया कि देखिए एक्स रिटायर हुआ तो एक्स की कैपिटल ली नहीं, क्योंकि एक्स की कैपिटल यहाँ दे भी नहीं रखी पहली बात तो, तो किसकी दे रखी है, वाई और जेड की कैपिटल दे रखी है। और ये बोल रहा है they decided, कोई वाई, किसने वाई और जेड ने डिसाइड किया कि देयर कैपिटल। अब देखिए आपको पता है कि इस केस में वाई और जेड की थी तो आप एक्स की ले ही नहीं सकते थे। अगर एक्स की दी भी हुई होती तो क्वेश्चन में क्या बोलता कि इनकी फ्यूचर कैपिटल, तो इनकी फ्यूचर कैपिटल यही होती, या इनकी कैपिटल मतलब वाई और जेड की बोलता, तो तब आप क्या करते, सेवेंटी और फिफ्टी ही लेते, जो कि हमने ये लिया। जबकि अगले वाले पार्ट में देखो तीनों की लिए कैसे, देखिए बोला नंदन, जॉन और रोजा पार्टनर है फोर थ्री टू में। एक अप्रैल सोलह को John gave a notice to retire from the firm, Nandan and Roja decide to share future profit equally, ठीक है। अब देखिए आपको पता है कि कौन, जॉन गया, ठीक है, ये वाला कितना है, थ्री अपॉन नाइन उसका हिस्सा है, पर उसको छोड़िए, उससे क्या करना। यहाँ बोल रहा है कि Nandan and Roja decide to share future profit equally one is to one, N और आर, ठीक। The capital account of Nandan and Roja after all adjustment showed a balance of forty three and eighty thousand five hundred respectively, जो रिमेनिंग पार्टनर है। Total amount was to be paid to John was rupees ninety five thousand five hundred. आप सोचिए जॉन जो जा रहा है उसको टोटल अमाउंट कितना दिया जाएगा, नाइन्टी फाइव फाइव हंड्रेड। तो आप बोलोगे sir John, John's capital account debit to bank, तो खुद दिमाग लगाइए कि जैसे ये आपको एडजस्टमेंट के बाद बैलेंस दे रखा है कैपिटल का, तो ये भी तो कैपिटल का बैलेंस है। कई जने सोचते ही नहीं है, सोचते हैं कि यार टोटल अमाउंट पे करा है, पता नहीं क्या दे रखा है, समझ में ही नहीं आया। अरे ये किसका कैपिटल का बैलेंस है, ये जॉन का ही कैपिटल का बैलेंस दे रखा था। तो आपको पता है कि ये भी बैलेंस है, ये भी बैलेंस है, और ये जो जाने वाला है रिटायरिंग उसका बैलेंस है, ठीक। ये बोला this amount was to be paid by Nandan and Roja in such a way that their capitals become proportionate to their new ratio. आ गया। तो जैसे ही आपको ये आ गया proportionate to their new ratio, इस टाइप से आ गई लाइन, तो आपको पता है कि आपको ये भी लेना है, ये भी लेना है, और नाइन्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के पार्ट को भी लेना है। मतलब अगर ए बी सी है, सी रिटायर हो रहा है, तो ए और बी की कैपिटल तो लेनी ही है, साथ में सी की भी लेनी है, ठीक।
तो जब आपको क्या है, देखो अब आप बोलोगे सर यहाँ पे दो केस आपने बोले कि दो केस दे रखे थे, तो हमें कैसे पता चलेगा? देखिए आपको अगर पहला केस देखोगे तो बोल रहा है when decided to leave a minimum cash और बैंक बैलेंस, जब फर्म ने डिसाइड किया कि उन्हें मिनिमम कैश बैलेंस तो मेंटेन करना ही करना है। और दूसरा when no information is available regarding minimum cash या बैंक बैलेंस। तो आप पर्टिकुलर इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे कहीं बोल रखा है कि इतना आपको मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है, नहीं, तो इस केस में आपको क्या करना है, बस टोटल कैपिटल लेनी है तीनों की, तीनों मतलब जो तीन पुराने पार्टनर हैं उनकी। आपको नेसेसरी जर्नल एंट्री पास करनी है फर्म की बुक में, शो your working clearly, ये तो दे रखा है, ये तो नॉर्मल देता ही है। अब देखिए आपने बोला कि सर किसको पे करना है, जॉन को, तो ये तो हमें एंट्री करनी करनी है, हमें पता है, लेकिन ये पैसा कैसे आएगा? तो आपको मैंने क्या बताया, देखो रटना नहीं है, forty three, eighty thousand five hundred, ninety five five hundred, ये तीनों का टोटल कर दो। जैसे तीनों का टोटल करोगे तो आपको पता है कि ये तीनों का टोटल कौन देंगे, नंदन और रोजा ही देंगे। इसको जो पे करेंगे वो कौन पे करेंगे, नंदन और रोजा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये कैपिटल का अमाउंट, ये कैपिटल का अमाउंट और ये वाला अमाउंट जो पे करेंगे ये नंदन और रोजा के नए रेशो में बढ़ जाएगा। तो नया रेशो क्या है, इक्वल, यानी वन इस टू वन में। नीचे एक बार दिखा देता हूँ आपको, देखिए forty three thousand, eighty thousand five hundred और जो मैंने आपको बताया ninety five thousand five hundred, ये मिला के बन गए टू लैख नाइनटीन। थोड़ा सा मैं एक बार ऊपर कर लेता हूँ, ये रहा total capital of new firm, Nandan capital, Roja and amount paid to John, जो कि जॉन का कैपिटल का बैलेंस है, तो टोटल मिला के कितना हो गया टू लैख नाइनटीन। ठीक, टू लैख नाइनटीन को इक्वली बांट दिया वन इस टू वन। अब देखिए ये बैलेंस ये मेंटेन करेंगे, टू बैलेंस कैरिड डाउन, जबकि पहले क्या आ रहा था एग्जिस्टिंग टू बैलेंस ये, तो खुद सोचिए कि ये कम था, अब ये मेंटेन करेंगे तो इनसे और मांगा जाएगा, ठीक है, इससे भी और मांगा जाएगा। क्या बोलेंगे भाई, पहले तेरा एट्टी फाइव हंड्रेड था, अब रोजा को क्या बोला या जो भी गर्ल है उनको क्या बोला कि आपका one lakh nine thousand five hundred आपको मेंटेन करना है, तो इसका मतलब आपसे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड और मांगने, इससे sixty six thousand five hundred और मांगने। तभी इसकी एंट्री देख लेना क्या हो रही है, bank account debit to Nandan's capital to Roja's capital. तो देखिए कैश या bank account debit to Nandan to Roja, ठीक। फिर उस बेसिस पे हमने क्या कर दिया, जॉन को पे कर दिया बाद में, ठीक। अगर आप खुद सोचिए कि पहले हमारे फोर्टी थ्री ये सब कुछ पार्ट थे, तो अगर हमारे बैंक में पैसा कम होता है तो पार्टनर ही तो पे करेंगे। देखो जो जा रहा है उसको पे कौन करेगा, ये थोड़ी हवा से आएगा पैसा, या तो बैंक से लोन लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, बैंक से लोन लेने की जरूरत ही नहीं है, कौन पे कर रहे हैं, नंदन और रोजा। तो उनको अपने पर्सनल असेट में से भी पैसे देने पड़ रहे हैं, तो वो कहाँ से देंगे, वो कहीं ना कहीं से ला के देंगे, घर से ला के देंगे, कैसे भी ला के देंगे। तो वो बिजनेस में लगा रहे हैं, तो बिजनेस में और कितना लगा रहे हैं टोटल मिला के सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड और ट्वेंटी नाइन थाउजेंड लेके आ रहे हैं, तब जाके वो क्या कर पा रहे हैं, पेमेंट कर पा रहे हैं। तो आप देख सकते हो उतना का उतना अमाउंट ही शो होगा, क्योंकि डिफरेंस के बेसिस पे हम क्या बोलेंगे, ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, तो ये इतना कैश लेके आएंगे, नॉर्मल पार्ट। अब देखिए ये तो आपका कौन सा केस था, नॉर्मल। लेकिन अगर आपको पहले क्वेश्चन में बोल दे, यानी पहले केस में बोल दे कि कैपिटल जो फर्म की है, जो आपने बोला total adjusted capital all the partner, जो अभी हमारे केस में तीनों था, नंदन, जॉन और रोजा, तो देखिए टोटल एडजस्टेड कैपिटल तो आएगी, plus minimum cash balance required minus opening cash balance. इसका मतलब क्या है, आप सोचिए आपको क्वेश्चन में बोल दिया, आपको बैलेंस शीट दे दी और बोल दिया ट्वेंटी थाउजेंड आपका कैश बैलेंस दे रखा है, कैश या बैंक जो भी याद रखना, तो आपको कैश एंड बैंक ट्वेंटी थाउजेंड दे दिया और आपको नीचे बोल दिया लाइन में कि आपको फाइव थाउजेंड मेंटेन करना है। तो इसका मतलब क्या हुआ, आप कितना यूज़ कर सकते हो, फिफ्टीन थाउजेंड। तो आप कितना प्लस करोगे यहाँ पे, फिफ्टीन। तो टोटल एडजस्टेड कैपिटल के साथ फिफ्टीन प्लस करोगे। या दूसरा तरीका क्या है, plus minimum cash balance required minus opening cash balance. ठीक है, मेरे हिसाब से प्लस नहीं करोगे, माइनस करोगे। यहाँ पे क्या हो गया, मैंने गलत बोल दिया। मिनिमम कैश बैलेंस कितना है, फाइव थाउजेंड, और ओपनिंग कैश बैलेंस कितना है, ट्वेंटी। तो देखिए प्लस का क्या करोगे, फाइव थाउजेंड, और माइनस का क्या करोगे, ओपनिंग कैश बैलेंस कितना आपका, ट्वेंटी। तो उस केस में जनरली क्या हो जाएगा, आपको पता है कि प्लस का फाइव और माइनस का ट्वेंटी, तो माइनस का क्या हो जाएगा आपका, फिफ्टीन हो जाएगा। तो आपकी टोटल एडजस्टेड कैपिटल में से वो माइनस का फिफ्टीन का पार्ट हट जाएगा। तो ये क्या है, पर्टिकुलर फॉर्मूला है, ये आपको यूज़ करना पड़ेगा। अब देखिए इसका लॉजिक क्या है वो भी बता देता हूँ आपको। देखिए जैसे इलस्ट्रेशन थर्टीन में क्या बोल रहा है, एबीसी पार्टनर है, थ्री टू वन है, सी रिटायर हो गया। याद रखना इसकी पीडीएफ जनरली आपको मिलेगी नहीं, पर देखिए अगर आप वो पूरी पीडीएफ लेना चाहते हो तो ये 80 से 90 एमबी की आपके काम नहीं आएगी। मैं तो आपको एक्स्ट्रा सिखा रहा हूँ बस उसके लिए, तो आपको ये लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए इसमें फिर बहुत सारे पार्ट आएंगे। हाँ, या तो ये कर सकता हूँ कि इसके पर्टिकुलर क्या करूँगा, स्क्रीनशॉट खींच के आपको क्या करूँगा पर्टिकुलर अलग से कवर करके दे सकता हूँ कि दो तीन जो मैंने आपको कराए हैं तो मैं आपको बाद में प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन आप पूरी पीडीएफ लेंगे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसमें क्या अलग से फालतू के टॉपिक भी बहुत सारे जुड़े हुए हैं। सी रिटायर हो गया। On that date the adjusted capital of A B C stood thirty forty thirty, तो आप देख सकते हैं वन लाख हो गया। C is to be paid in cash, C को कैश में पे किया जाएगा, हमें पता है। The cash balance amounted to rupees twenty and a minimum cash balance of ten thousand is to be maintain. देखिए इसका मतलब क्या होता है, आप जितना भी एडजस्टमेंट का एंट्री कर लोगे ना, उसके बाद आप देख लेना आपका कैश बैलेंस टेन थाउजेंड ही मेंटेन रहेगा। तो यहाँ पे बोल रहा है calculate amount of cash to be paid और to be brought in by the continuing partners. अब देखिए जैसे आपको मिनिमम कैश बैलेंस मेंटेन करने के लिए बोला टेन, तो आपने प्लस टेन कर दिया, और आपको बताया कि ओपनिंग कैश बैलेंस कितना था जो बैलेंस शीट में दिया होता है। ठीक है, जब सी रिटायर होता है या जो भी रिटायर होता है पर्सन, तो आपको पता है बैलेंस शीट बनी हुई दे रखी होती है, तो उस वक्त जो बैलेंस होता है वो बैलेंस शीट में कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी दिया हुआ है। तो आप देखिए खुद सोचिए इसका मतलब क्या है कि ये बोलना चाहता है कि thirty plus forty, forty plus thirty, तो ये वन लाख तो जनरली क्या है ए बी सी की कैपिटल है जो कि मेंटेन रहेगी, ठीक, प्लस मिनिमम कैश बैलेंस दस हज़ार का मेंटेन रहेगा, तो प्लस का दस का पार्ट, और माइनस देखिए कैश बैलेंस कितना है ट्वेंटी। तो हम बोल सकते हैं कि वन लाख के हिसाब से जो बी और ए है वो पे करते या उस हिसाब से एडजस्ट करते, और जो भी अमाउंट आ, क्या होता, जो भी डिफरेंस का पार्ट आता वो या तो रिसीव करते या पे करते, या तो ए रिसीव करता या बी रिसीव करता या ए पे करता बी पे करता, जैसा भी पार्ट है एक रिसीव करेगा एक पे करेगा, जनरली ऐसा ही होता है, आपने देखा होगा केस में, या ज़्यादातर दोनों केस में कभी कभी क्या होता है दोनों रिसीव करते हैं दोनों पे करते हैं। अब देखिए इसमें क्या हो रहा है, माइनस का टेन आ रहा है, क्या आ रहा है माइनस का टेन। तो आप खुद सोचिए कि अगर आप मिनिमम कैश बैलेंस दस हज़ार मेंटेन करने की बोल रहे हो और आपका शुरू में बीस था, तो इसका मतलब हम क्या बोल रहे हैं, अगर आप बीस से लेके दस पे पहुंचोगे यानी दस हज़ार आपको मेंटेन करना है, तो आप कितना यूज़ कर पाओगे, यानी फर्म कितना यूज़ कर पाएगी दस। तो फर्म में कौन है, पार्टनर ही है, तो ए और बी क्या बोलेंगे, यार अच्छी बात है कि जो वन लाख था लेकिन वन लाख में से टेन थाउजेंड हम क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। अगर ट्वेंटी पूरा यूज़ कर लेते तो वन लाख में से माइनस ट्वेंटी जाता, ठीक है। तो आपको पता है कि वन लाख में से क्या जाता, पूरा का पूरा माइनस ट्वेंटी जाता, लेकिन हम कितना यूज़ कर पाए, वो टेन थाउजेंड यूज़ कर पाए, इसलिए फॉर्मूला क्या बन गया, प्लस मिनिमम। तो देखिए अगर मैंने अपने एग्जाम्पल में बोला था कि मिनिमम कैश बैलेंस कितना है फाइव थाउजेंड, तो आप खुद सोचिए प्लस का फाइव माइनस का ट्वेंटी तो माइनस का फिफ्टीन, तो इसका मतलब क्या हो गया, वन लाख में से माइनस का फिफ्टीन तो हम यूज़ कर सकते हैं जो कि हमारी फर्म का बैलेंस है, और बाकी क्या होगा हमारी कैपिटल में से एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि टोटल मिला के वन लाख है, उसमें से हम minimum cash balance ten thousand maintain करना चाहते हैं, जबकि कैश बैलेंस कितना था ट्वेंटी था, तो इसका मतलब ट्वेंटी में से टेन गए तो हम टेन थाउजेंड यूज़ कर सकते हैं। तो वन लाख में से अगर टेन थाउजेंड फर्म का कैश यूज़ कर लिया तो बाकी हमारी कैपिटल में से कितना एडजस्ट होगा, नाइन्टी थाउजेंड के अकॉर्डिंग एडजस्ट होगा। नाइन्टी में से हमारा हिस्सा कितना है थ्री अपॉन फाइव, ए का कितना है फिफ्टी फोर, बी का कितना है two upon five, thirty six, ठीक है। तो अब ये मेंटेन हो गया एक तरीके से, हम बोल सकते हैं कि ये नया बैलेंस हो गया, जबकि एग्जिस्टिंग कितना था थर्टी और फोर्टी। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, देख सकते हैं एग्जिस्टिंग थर्टी, न्यू कैपिटल कितनी फिफ्टी फोर। तो बी को क्या बोलेंगे कि भैया ट्वेंटी फोर, यहाँ पे बी गलत दे दिया, यहाँ पे ये ए है, देखिए मिस्टेक तो हो ही जाती है। अब देखिए अभी पता चल गई मुझे, तो प्रिंटिंग मिस्टेक है, क्या कर सकते हैं। देखिए तो राजस्थान बोर्ड की बुक में भी मिस्टेक है, तो कुछ ना कुछ हो सकती है। तो थर्टी से फिफ्टी फोर, तो ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड का पार्ट ये लेके आएगा। और यहाँ देखिए थर्टी सिक्स थाउजेंड का पार्ट आपको दे रखा है और ये फोर्टी का पार्ट दे रखा है। तो एग्जिस्टिंग फोर्टी थी, लेकिन अब मेंटेन कितनी करनी है, जो आपने थर्टी सिक्स निकाली, तो इसका मतलब ये चार हज़ार पे निकाल के चले आएगा, तो बीस कैपिटल टू कैश हो जाएगा। तो आपको इतना टिपिकल नहीं सोचना, नॉर्मल सोचिए। अब देखिए अगर यही केस जो आपका आता है जिसमें आपको मिनिमम कैश बैलेंस मेंटेन करने के लिए नहीं बोला जाता, तो forty plus thirty plus thirty तो कितना हो जाता आपका वन लाख। अब वन लाख में आपको मिनिमम मिनिमम कुछ मेंटेन करने की जरूरत ही नहीं होती। तो वन लाख का आपका थ्री अपॉन फाइव कितना था सिक्सटी, और टू अपॉन फाइव कितना था फोर्टी, सिक्सटी और फोर्टी, पहले कितना था फोर्टी और थर्टी था, इस एग्जाम्पल के हिसाब से जो आपको दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे जनरली जो आपको दे रखा है मेरे हिसाब से सी रिटायर हुआ है, क्या दे रखा है, सी रिटायर, और देखिए फोर्टी और थर्टी आपको दे रखा है, इस तरीके से आपको दे रखा है। इधर भी एक बार देख लीजिए कि सही है तो है, हाँ हाँ सही है, सही है। देखिए क्या है, थोड़ा एडजस्टमेंट देखना पड़ता है, तो यहाँ पे भी आपका सही है, फोर्टी और थर्टी दे रखा है, यहाँ पे वो ए और बी का पार्ट ही है। तो हम बोल सकते हैं देखिए ट्वेंटी थाउजेंड एक तरीके से लेके आ रहा है और ये भी टेन थाउजेंड लेके आ रहा है, दोनों ही लेके आ रहे हैं, तो cash account debit to A's capital to B's capital. तो आपको इतना टिपिकल नहीं सोचना, जो मैंने बताया उससे रिलेटेड सोच लेना। अगर आपको देखना है एक्स्ट्रा तो मैं पर्टिकुलर उसके स्क्रीनशॉट आपको दे दूंगा और एक बार आप प्रैक्टिस करके देख लेना, आपकी मर्जी है, ठीक है। अब हम किसकी बात कर रहे हैं, डेथ ऑफ ए पार्टनर की। अब देखिए सारा पार्ट तो नहीं होगा क्योंकि मैंने और भी केस कवर कर रखे हैं और जॉइंट लाइफ पॉलिसी के पार्ट भी कवर कर रखे हैं, तो करेंगे कवर, लेकिन कब करेंगे अगली वीडियो में। अभी जो कवर कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा डेथ ऑफ ए पार्टनर का पार्ट कवर कर रहे हैं। और आपको पता है कि अगर बीच में पर्टिकुलर पर्सन की यानी पार्टनर की डेथ हो जाती है, जैसे मान लो कि इकतीस मार्च को अकाउंटिंग ईयर क्लोज हो रहा है और अप्रैल मई जून, थर्टी जून को उसकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो तीन महीने का जो भी प्रॉफिट का पार्ट होगा फर्म का, ठीक है, इंटरेस्ट एंड ड्राइंग का पार्ट होगा, वो जनरली कैसे होगा एडजस्ट, तो वो हल्का सा पार्ट कवर कर लेते हैं ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। ये बोल रहा है accounting treatment in the case of death is the same in the case of retirement except the following. अगर मैंने आपको शुरू में पहली वीडियो में Retirement वाली, Retirement एंड डेथ वाली में शुरू में पॉइंट बताया, तो मैंने आपको क्या बताया कि अगर उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव का अकाउंट बनेगा या जिसको हम एग्जीक्यूटर बोलते हैं, अगर उसका अकाउंट बनेगा तो उस केस में सेम ही एडजस्टमेंट होंगे सारे के सारे। जो भी रिवोल्यूशन का प्रॉफिट अगर होता है, बीच में डेथ हुई है तो बाय पीएनएल सस्पेंस के नाम से होगा, ये बताया था मैंने आपको। इसके अलावा interest on capital, salary, to drawing, to interest on drawing, ये सारा पार्ट एडजस्ट होगा। फिर उसके अलावा आपने गुडविल का पार्ट देखा, रिजर्व का पार्ट देखा, जो सारा का सारा आपने थियोरेटिकली पार्ट कवर किया। ठीक, एक बार मैं आपको ऊपर बता देता हूँ। देखिए ये पार्ट तो याद रखना कि ये सारे के सारे क्या होंगे, क्रेडिट होंगे कैपिटल अकाउंट में, जो भी रिटायरिंग या डिजीज पार्टनर है। अगर आप डिजीज पार्टनर का क्या कर रहे हो, यानी जिसकी डेथ हो गई है, जैसे मान लो कि ए बी सी ए सी की डेथ हो गई, तो सी के एग्जीक्यूटर का अकाउंट बना रहे हो, तो आपको पता है कि आपको क्या करना पड़ेगा, जो सी की कैपिटल का बैलेंस है वो सी के एग्जीक्यूटर अकाउंट में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। अब खुद सोचिए कि अगर सी की कैपिटल का बैलेंस है तो वो क्रेडिट होता है, क्या होता है, क्रेडिट होता है। तो आप सी को ख़त्म कर रहे हो, सी वैसे ही एंड हो गया, सी की डेथ हो गई, ख़त्म करने का मतलब सी के कैपिटल बैलेंस को एंड कर रहे हो और उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव के अकाउंट में डाल रहे हो, तो सीज एग्जीक्यूटर, समझ गए। तो जब भी सीज एग्जीक्यूटर की एंट्रीज होती है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे बाय बैलेंस नहीं लिखते हैं, बाय सीज कैपिटल लिखते हैं। तो क्यों लिखते हैं, क्योंकि एंट्री आपको बनानी आनी चाहिए, रटते नहीं है। तो देखिए credit balance of his capital आ गया ना, credit balance of his current, पर कब, अगर वो क्रेडिट का बैलेंस है। अगर करंट का डेबिट का बैलेंस है तो वो कहाँ होगा, कैपिटल के या सीज एग्जीक्यूटर के डेबिट साइड में। अगर क्रेडिट है तो क्रेडिट साइड में होगा। Share of goodwill, share of reserve, undistributed profit बताया था, रिवैल्यूएशन का पार्ट, रिवैल्यूएशन का जो भी प्रॉफिट है, share in profit up to date of retirement oblique death. तो जनरली ये किसकी बात कर रहा है, आपको पता है कि उस पर्टिकुलर डेट को जब रिटायर या डेथ हुई तो आपने एसेट्स लाइबिलिटी का रिवैल्यूएशन करा, उसका प्रॉफिट या लॉस निकला, प्रॉफिट क्रेडिट साइड में, लॉस डेबिट साइड में, ठीक है। इस तरीके से आपको मैंने कवर कराया था सारा का सारा, तो वो ज़रूर एक बार देख लेना। यहाँ पे आपको जो दे रखा है वो आपको डेबिट साइड के दे रखे हैं, जैसे कुछ accumulated losses, drawing interest on drawing, जो पुरानी गुडविल रिटर्न ऑफ होती है, करंट अकाउंट का डेबिट बैलेंस, रिवोल्यूशन का लॉस, और लास्ट में क्या बोल दिया, जो आपका Retirement या डेथ के टाइम पे बिजनेस का लॉस होता है, तो लॉस से रिलेटेड उस पर्टिकुलर जो पर्टिकुलर पार्टनर जो रिटायर हुआ या डेथ हुई है उसका हिस्सा, ठीक है। अब सीधा लेके चलता हूँ उस पर्टिकुलर पार्ट पे। तो देखिए ये यही बोल रहा है कि सब कुछ सेम रहता है, लेकिन except the following, the deceased partner claim is transfer to his executors account, ठीक है। तो वहाँ मैंने ऊपर आपको बताया सारा का सारा पार्ट सेम है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया, जो डिजीज पार्टनर है जिसकी डेथ हो गई, जैसे मैंने आपको बताया था सीज कैपिटल, तो वो सारा का सारा कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा सी के एग्जीक्यूटर अकाउंट में, तो टू सीज एग्जीक्यूटर आ जाएगा। तो C's capital account debit to C's executor. इसलिए जब भी आप सीज एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाओगे तो बाई सीज कैपिटल करोगे, ए की हो गई तो A's capital to A's executor, तो बाई एज कैपिटल करोगे ऐसे। फिर बोला normally the retirement, generally retirement जो होती है याद रखना अकाउंटिंग पीरियड के एंड में होती है, क्योंकि रिटायर करते हैं पूरे पर्टिकुलर एक साल काम कर लिया फिर उसके बाद रिटायर हो गया ना, क्योंकि एक पर्टिकुलर पीरियड होता है। नॉर्मली ये मान के चलिए कि Retirement क्या होती है अकाउंटिंग पीरियड के एंड में, लेकिन डेथ तो कभी भी अकर हो सकती है, आपकी आपकी वैसे मर्जी है, Retirement का पार्ट भी देख सकते हो चाहे आप कि एक जुलाई को Retirement हो गया, अगस्त को Retirement हो गया, पर जनरली हम मान के क्या चलते हैं कि अकाउंटिंग पीरियड के एंड में होती है। तो ज़्यादातर केस आपको डेथ के केस में दिखते हैं, लेकिन इसको आप Retirement के केस में भी देख सकते हैं, समझ गए। Hence the claim of deceased partner shall also include his share of profit और लॉस। तो खुद दिमाग लगाइए कि फर्म ने तीन महीने का प्रॉफिट कमाया, चार महीने का प्रॉफिट कमाया, पार्टनर की डेथ हो गई, तो इसको हिस्सा नहीं मिलेगा क्या? जो भी टाइम के बेसिस पे होते हैं, जो भी पर्टिकुलर उसकी शेयरिंग के बेसिस पे होते हैं, वो तो मिलेंगे मिलेंगे। तो आपको पता है कि प्रॉफिट और लॉस का जो शेयर है वो तो मिलेगा। Interest on capital timely basis पे मिलेगा। ड्राइंग का पार्ट जो भी होगा उस पर जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है वो तो चार्ज होगा ही होगा। अगर वो क्या करता है मंथली फाइव थाउजेंड ड्रॉ करता था और तीन महीने तक ड्रॉन करे और उसकी डेथ हो गई, तो five thousand to three fifteen thousand उसकी कैपिटल में से कम होगा ही होगा। तो सी के एग्जीक्यूटर को क्या बोला जाएगा, टू ड्राइंग अकाउंट, ऐसे बोल सकते हैं। अगर आपने कैपिटल का सारा का सारा पार्ट पहले ट्रांसफर कर दिया और आपने कुछ भी एडजस्टमेंट ये नहीं करा, याद रखना, क्योंकि आपको पता है कि मान के चलो इकतीस मार्च को बैलेंस दे रखा है सी की कैपिटल का और डेथ कब हो गई तीस जून को, तो भैया एडजस्टमेंट हुआ ही कहाँ होगा, जो तीन महीने का जो पर्टिकुलर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, ड्राइंग है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, ठीक है, रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट लॉस है, वो भी तो निकलेगा। तो यहाँ पे यही बोलना चाहता है कि जो इंटरवेनिंग पीरियड है उसका जो भी प्रॉफिट या लॉस निकलेगा, याद रखना जो भी इंटरवेनिंग पीरियड है उसका जो भी प्रॉफिट या लॉस निकलेगा, मैं रिवैल्यूएशन प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा, मैं फर्म के प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ कि फर्म जो पी एन एल एप्रोप्रिएशन में डालती है, याद रखना जो फर्म पी एन एल एप्रोप्रिएशन में डालती है। तो ये बोल रहा है कि जो भी फर्म का प्रॉफिट आया या लॉस आया वो कैसे बढ़ेगा, तो दो बेसिस पे बढ़ता है, एक तो बोल दिया टाइम के बेसिस पे और एक आता आपका टर्नओवर के बेसिस पे, जिसे हम सेल्स बेसिस भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, टाइम के बेसिस पे, ठीक। आज की वीडियो में अपना यही पार्ट रहेगा और आगे का जो पार्ट होगा वो क्या करेंगे अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले देख ले रहे हैं टाइम बेसिस पे। ये बोल रहा है in this method proportionally profit for the time period is calculated either on the basis of last year's profit और on the basis of average profit of last few year, and then deceased partner share is calculated based on his share of profit. अब देखिए आप रटते हो, लेकिन आप सोचिए कि अगर कोई पर्टिकुलर पार्टनर होता आपकी फर्म में, ठीक है, और उसकी मान के चलो कि टू मंथ बाद ही डेथ डेथ हो जाती है, ठीक है। टू मंथ का मतलब क्या हो गया, मान लो कि आपका अकाउंटिंग ईयर इकतीस मार्च को क्लोज होता है और अप्रैल मई, तो यह मान के चलो कि थर्टी फर्स्ट मई को उसकी डेथ हो जाती है। तो टू मंथ का जो फर्म का प्रॉफिट है, क्या बोला मैंने, टू मंथ का जो फर्म का प्रॉफिट है वो कैसे निकलेगा। तो आप बोलोगे सर अभी तो कैलकुलेट ही नहीं किया, तो उस केसेस में आप क्या बोलोगे, लास्ट ईयर का प्रॉफिट बेस ले लोगे, क्योंकि अभी तो सिर्फ टू मंथ ही हुए, पूरा का पूरा साल तो हुआ ही नहीं। तो उस केसेस में क्या करोगे आप, लास्ट ईयर का प्रॉफिट, या क्वेश्चन में अगर आपको बोलेगा कि एवरेज प्रॉफिट लेना है, या एवरेज की जगह कभी कभी ऐसे भी बोल देता है कि पिछले तीन साल के प्रॉफिट ले लो या दो साल के प्रॉफिट ले लो, ऐसे भी बोल देगा। तो आपको कुछ भी बोल सकता है कि एक साल का profit, last year's profit, average profit की बात कर देगा, कैसे भी बोल देगा वो ले लो। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी जैसे आप सपोज करो कि कितना निकला, मैं नॉर्मल एग्जांपल ले रहा हूँ ट्वेंटी फोर थाउजेंड ताकि पॉइंटों में नहीं आए, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड निकला फर्म का प्रॉफिट एवरेज, ठीक है। और आपको पता है कि दो महीने आपने बिजनेस रन किया था और उस पर्टिकुलर पार्टनर की डेथ हो गई, तो अगर वो पार्टनर थर्टी फर्स्ट मई तक है या होता तो उस केस में जनरली क्या होता फर्म को प्रॉफिट फोर थाउजेंड फर्म को, फर्म को, क्योंकि देखिए फर्म का साल का एवरेज प्रॉफिट है, एवरेज मतलब क्या हो गया, एनुअल प्रॉफिट है ना, उसका two upon twelve, four thousand firm का प्रॉफिट है दो महीने का। उस दो महीने में उसका हिस्सा कितना है, यानी मान के चलो अगर सी की डेथ हो गई तो उसका वन फोर्थ हिस्सा था। तो यहाँ पे बोल रहा है देखिए प्रोपोर्शनली प्रॉफिट निकलेगा for the time period is calculated, ठीक, किसके बेसिस पे, लास्ट ईयर के प्रॉफिट या एवरेज प्रॉफिट के बेसिस पे, and deceased partner share is calculated based on share of profit, और उसका जो हिस्सा है जिसकी डेथ हो गई उसके बेसिस पे उसका हिस्सा निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे यही बोल रखा है, देखिए क्या बोल रहा है, एबीसी पार्टनर है थ्री टू वन, ए की डेथ हो गई थर्टी फर्स्ट जुलाई, ठीक, profit for the firm for the year ending thirty first March. तो मार्च के बाद देख लीजिए अप्रैल मई जून जुलाई, थर्टी फर्स्ट जुलाई ये याद रखना, फर्स्ट जुलाई नहीं है, फर्स्ट जुलाई होता तो तीन महीने, थर्टी फर्स्ट जुलाई है तो क्या है चार महीने, फोर मंथ। और देखिए प्रॉफिट कितना है फर्म का, फोर्टी टू थाउजेंड। आप खुद देखिए कि कब का दे रखा है, पिछले साल का प्रॉफिट दे रखा है थर्टी फर्स्ट मार्च फिफ्टीन, क्योंकि डेथ कब हुई है उसके चार महीने बाद। ठीक, तो फोर्टी टू थाउजेंड का जो आप जनरली निकालोगे वो क्या निकालोगे, four upon twelve, forty two thousand का फोर अपॉन ट्वेल्व, तो ये फर्म का चार महीने का प्रॉफिट आ गया फोर अपॉन ट्वेल्व, उसमें से उसका हिस्सा। Calculate A share for the period from first April to thirty first July on the basis of last year profit. ये नहीं बोलता तब भी निकालते, pass necessary journal entry also. तो आपको पता है कि उस केसेस, उस बेसिस पे क्या निकल के आ जाएगा आपका three upon six, three upon six क्या है, इस ए का हिस्सा जिसकी डेथ हुई है। तो ये किसका है, ये फर्म का प्रॉफिट है चार महीने का, और उसमें से ए का हिस्सा कितना है, सेवन थाउजेंड। एंट्री क्या होगी, सस्पेंस अकाउंट से, क्योंकि आपको पता है कि जैसे अकाउंटिंग ईयर के अलावा पर्टिकुलर आप जो भी प्रॉफिट का पार्ट सामने वाले पार्टनर को देते हो या लॉस का पार्ट, तो आप किससे करते हो, पी एन एल सस्पेंस या एडजस्टमेंट से। तो यहाँ पे किससे करा, पी एन एल सस्पेंस के थ्रू, तो P N L suspense to A's capital. अब टर्नओवर के बेसिस पे, और एक और चीज़ ये देखिए यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखा हुआ है, चाहे आप देख सकते हो प्रीसीडिंग ईयर्स प्रॉफिट या एवरेज भी आ सकता है इनटू प्रोपोर्शनेट पीरियड, तो four upon twelve into share of A. ठीक, तो कभी भी आपका फॉर्मूला आ जाए तो याद रख लेना, ऐसे आ सकता है। अब आपको टर्नओवर है सेल्स के बेसिस पे बोल रखा है, तो इसमें भी आपका सिंपल पार्ट है, कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं है। ये बोल रहा है in this method the profit up to the date of death for the current year calculated on the basis of current year sales up to the date of death by using the formula. अब देखिए फॉर्मूला ये दे रखा है, चाहे आपने ये नहीं पढ़ा, ये समझ में नहीं आया तो इससे समझ में आ जाएगा। आपको टोटल सेल्स लास्ट ईयर की पता है, आपको टोटल सेल्स लास्ट ईयर की पता है, आपको ये भी पता है कि भैया जब उसकी डेथ हुई थी, मान लो कि चार महीने बाद इस पर्सन की डेथ हुई थी, जो ऊपर वाला आप एग्जांपल देख रहे थे, अप्रैल मई जून जुलाई, थर्टी फर्स्ट जुलाई, तो चार महीने की सेल तो पता होगी। तो ये बोला sale of the current year up to the date of death. तो हमने पिछले साल की पूरी की पूरी सेल ली और उसका पर्टिकुलर एक प्रपोर्शन बना दिया कि मान के चलो अगर पिछले साल टेन लाख की सेल होती और भैया इस चार महीने के दौरान जो पिछले साल सेल क्या होती, सेल थी, पिछले साल टेन लाख की सेल थी और इस साल जो चार महीने में सेल हुई है थ्री लाख की हुई है, तो हम क्या मान के चल रहे हैं कि अराउंड थर्टी परसेंट है, three lakh upon ten lakh into hundred या पॉइंट थर्टी बोल सकते हो। तो अगर पिछले साल का प्रॉफिट होता तो उसका थर्टी परसेंट प्रॉफिट इस साल होता, ठीक है, यही बोल रहा है। तो यहाँ पे देखिए into profit for the last year दे दिया। Then from this profit the deceased partner share of profit is calculated. तो ये भी फर्म का हिस्सा निकल के ही आया है उस पर्टिकुलर फोर मंथ का प्रॉफिट का। अब देखिए जो पिछले एग्जाम्पल में आप देखोगे तो पिछले एग्जाम्पल में आपको ये बोल रखा कि profit of the firm for the year ending thirty first March fifteen, मतलब पिछले साल का प्रॉफिट आपको फोर्टी टू दे रखा है, ठीक है, पूरे एक साल का, और आपको सेल दे रखी है। अब देखिए इसका लॉजिक यही होता है कि अगर आपको एनुअल बेसिस पे सेल्स दे रखी है लास्ट ईयर की, जैसे इस एग्जांपल में बोल रखा है if in the example one given above the sales for the last year two lakh ten, ठीक है, and for the current year up to thirty first July are say rupees ninety thousand, then profit from first April to thirty thirty first July fifteen. ये बोल रहा है कि जो सेल लास्ट ईयर की टू लाख टेन थी और करंट ईयर की एक अप्रैल से जुलाई तक की नाइन्टी थाउजेंड थी, तो आपको बताया कि जैसे ही आपने नाइन्टी अपॉन टू टेन किया तो एक प्रपोर्शन आ गया। तो आपको ये पता चल गया कि अगर पिछले साल का प्रॉफिट फोर्टी टू है, जो कि आज के बेसिस पे मान रहे हैं कि अगर आज होता तो क्या होता, तो सेल्स के पर्टिकुलर प्रपोर्शन के बेसिस पे आपका आज का प्रॉफिट आ जाता उस फोर मंथ का। तो फोर मंथ का कितना निकला, एटीन थाउजेंड निकल के आ गया। दूसरा तरीका ये भी है, सोचिए कि अगर आपकी दो लाख दस हज़ार की पिछले साल की सेल है, मेरे को ये सही लगता है जब भी मैं ध्यान देता हूँ, उस पर जो प्रॉफिट हो रहा था वो हो रहा था फोर्टी टू। ये बिल्कुल सही है प्रॉपर समझने के हिसाब से कि दो दस की सेल पे फोर्टी टू का प्रॉफिट, ठीक है। तो जो इस साल जो चार महीने बिजनेस चला, जैसे उसकी डेथ हुई इकतीस जुलाई, तो चार महीने बिजनेस चला तो उसमें सेल हुई थी नाइन्टी, तो पिछले साल के हिसाब से दो दस की सेल पे फोर्टी टू प्रॉफिट हुआ, तो ये एक परसेंटेज का प्रॉफिट आ गया किस पे, जो कि टर्नओवर पे आता है कि सेल्स पे कितना जीपी है। तो हम क्या बोल सकते हैं, ये एक तरीके से परसेंटेज आ गया, ये बिल्कुल सही तरीका होता है। तो नाइन्टी थाउजेंड की सेल पे कितना जीपी होगा या कितना प्रॉफिट होगा, ठीक, तो ये एक परसेंटेज के फॉर्म में आ गया। जैसे इंटू नाइन्टी की सेल पे करोगे तो आपका एटीन थाउजेंड आ जाएगा, ये फर्म का आया, और उसमें से उसका जो थ्री अपॉन सिक्स हिस्सा था वो निकाल लोगे तो वो कितना आ जाएगा, नाइन थाउजेंड आ जाएगा। और एंट्री क्या हो जाएगी, P N L suspense to A's capital. पिछले वाले में सेवन थाउजेंड था एग्जाम्पल में, इसमें कितना है नाइन थाउजेंड। तो एक टाइम के बेसिस पे होता है और एक आपका टर्नओवर या सेल्स के बेसिस पे होता है। अब देखिए ये हो गई एक घंटे की प्रॉपर वीडियो। वैसे तो जो पार्ट बचा हुआ है वो अपना और भी बचा हुआ है बहुत सारा, तो मेरे हिसाब से तो अभी कवर नहीं हो पाएगा, नहीं तो क्या हो जाएंगे वन आवर और लग जाएंगे। तो इसको मैं क्या करूँगा अगली वीडियो में कवर करूँगा। अब देखिए डेथ ऑफ पार्टनर का पार्ट है जनरली, तो इसमें जो एग्जाम्पल कवर कर रखा है वो एग्जीक्यूटर के फॉर्म में कवर कर रखा है। तो जनरली आप ये देख सकते हो एंस कैपिटल का पार्ट है। यहाँ पे आप एग्जीक्यूटर भी बना सकते थे, लेकिन उसके लिए एक लाइन एक्स्ट्रा जुड़ी हुई होनी चाहिए, या यहाँ पे दे तो रखी है पर लाइन नहीं दे रखी, सॉरी, क्योंकि लाइन होगी तब जाके हम क्या करते हैं सारा का सारा एग्जीक्यूटर अकाउंट में पहले ही ट्रांसफ़र कर देते हैं, लेकिन इसने क्या करा एडजस्टमेंट के बाद ट्रांसफ़र किया है, तो कोई बात नहीं, तो मैं आपको अभी फॉर्मेट के फॉर्म में बता दूंगा क्या होगा। फिर देखिए मैं कवर कराऊंगा पेमेंट फॉर डिजीज पार्टनर, ये तो नॉर्मल पार्ट है। फिर ये सेक्शन थर्टी सेवन का भी आएगा, जो कि जनरली क्या करते हैं कई लोग नहीं करवाते हैं या मिस कर देते हैं, पर याद रखना कि ये भी आपके काम आ सकता है, तो ये कवर कराऊंगा। फिर जॉइंट लाइफ पॉलिसी का पार्ट आएगा। अब देखिए जॉइंट लाइफ पॉलिसी में बहुत बड़ा पार्ट आता है, बहुत बड़ा मतलब क्या हो गया, उसमें क्या होता है अगर particular person particular partner retire हो रहा है तो रिटायर के केस में जेएलपी क्या होती है, इंडिविजुअल पॉलिसी क्या होती है, फिर डेथ के केस में क्या होती है। जब भी मैंने कंटेंट जो देखा सारा का सारा, या मैंने अगर आपके सीबीएसई के हिसाब से पुरानी आपकी बुक में देखा तो आपके में इतना ज़्यादा नहीं था, सिर्फ नॉर्मल पार्ट था। तो हम क्या करेंगे जेएलपी का जो कवर करेंगे वो सिर्फ डेथ के केस में कवर करेंगे।
अगर आपको एक्स्ट्रा देखना है तो वो मैं कब कवर कराऊंगा, अगर मेरे सारे टॉपिक कवर हो जाते हैं तो मैंने आपको क्या बताया, एक्स्ट्रा टॉपिक के फॉर्म में जेएलपी के कुछ और पार्ट होंगे तो वो कवर कराऊंगा, वरना मैं इसके साथ नहीं कवर कराऊंगा। नहीं तो क्या होगा, फालतू के लिए मेरे को एक और पीडीएफ बनानी पड़ेगी और एक और वीडियो इसकी कवर होगी। तो आपका थ्योरेटिकली ही आता है, थ्योरेटिकली मैं आपको बता दूंगा कैसे आएगा वैसे, ठीक है, कि जेएलपी एसेट के फॉर्म में कब डेबिट होती है, जब कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। एक्सपेंस के फॉर्म में कब होती है, जब उसको नॉर्मल प्रीमियम का एक्सपेंस के फॉर्म में माना जाता है, यानी नॉर्मल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माना जाता है। ऐसे ऐसे आपको सोचना है और एग्जाम में यही आता है। सरेंडर वैल्यू क्या होती है, ये आ सकता है, ठीक। तो इसको हम करेंगे अगली वीडियो में कवर। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।